हरियाणा में हिसार जिले के सयाहरवा गांव में फंसे किसान जयपाल के शव को सेना और एनडीआरएफ की टीम ने आखिरकार करीब 80 घंटे के बाद निकाल ही लिया। ऑपरेशन को पूरा करने के लिए ढाई बजे की डेडलाइन तय की गई थी। बुधवार दोपहर बाद दो बज के बाईस मिनट पर ही किसान की बॉडी को निकाल लिया गया। किसी को भी बॉडी देखने नहीं दी गई और एम्बुलेंस से हिसार के नागरिक अस्पताल में भेज दिया गया। किसान की बॉडी को एम्बुलेंस तक पहुंचने से पहले ही सेना ने ग्रामीणों को हटा दिया था और दो बार तो मिट्टी गिरने से एनडीआरएफ के जवान भी कुएं में फंसने से बाल बाल बचे। रात को भी कुएं में दो बार मिट्टी गिरी। ऑपरेशन में दिक्कत यह आ रही थी कि कुएं में गिरी ईंटें को निकालने के लिए खुदाई में जोर लगाया जाता है तो ऊपर से मिट्टी आ जाती है। जवानों के दबने का खतरा भी हर समय बना रहता है और साथ ही जवानों को बॉडी को निकालने में दिक्कत आ रही थी क्योंकि चार दिन हो गए थे। इस बीच जयपाल का शव सड़ने लगा था। उससे उठ रही बदबू की वजह से कुएं में काम करने के लिए उतरे सेना और पोकलेन मशीन भी खराब हो गई थी। फिर सुबह पाँच बजे बजे गांव सांडवा के मंदिर के लाउडस्पीकर से अनाउंसमेंट कर गांव के लोगों से पंद्रह ट्रैक्टर लेकर मौके पर पहुंचने को कहा गया। ट्रैक्टरों से कुएं से निकाली जा रही मिट्टी को दूर किया गया।